दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आइए जान लेते हैं अभी की बड़ी खबर mukhya samachar के बारे में। अभी के लेटेस्ट अपडेट के बारे में बात करेंगे, पूरी खबर विस्तार से देंगे। सच को सच कहेंगे, झूठ को झूठ कहेंगे, न पक्ष न विपक्ष वल्ली निष्पक्ष। मेरा काम है कि आप तक सही सटीक जानकारी पहुंचे। मैं अपने कर्तव्य का निर्वहन कर रहा हूं, आप तक सही सटीक जानकारी पहुंचा रहा हूं। आज के विभिन्न समाचार पत्रों में आपसे संबंधित कई खबरें छपी हुई हैं। कई ऐसी खबरें हैं जो मेरे द्वारा बहुत पहले ही आपको बताई गई हैं, वह बातें आज सही साबित हुई हैं। यूपी, बिहार, राजस्थान, नई दिल्ली इत्यादि राज्यों की खबरें इस चैनल के माध्यम से दी जाती हैं। राजनीतिक मुद्दा हो, भर्ती परीक्षाओं से संबंधित कोई खबर हो, बेरोजगारी का मुद्दा हो, आम आदमी का मुद्दा हो, हर एक मुद्दे को इस चैनल के माध्यम से उठाया जाता है। अगर आप पूरी वीडियो को देखते हैं तो आप बातों से संतुष्ट होंगे और आपको सही सटीक जानकारी मिलेगी। आप लोग एक सवाल पूछते हैं, सर आपकी वीडियो का नोटिफिकेशन हमारे पास नहीं पहुंचता है, तो मैं आपको बता दूं, आप चैनल को जब भी सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें। उसके बाद भी नोटिफिकेशन नहीं जाता है, क्योंकि दिन में तीन ही नोटिफिकेशन जाता है, तीन वीडियो का नोटिफिकेशन जाता है, चौबीस घंटे का रूल है। तो आप गूगल पर सर्च करें Rcn News Today, वहाँ पर भी मेरा वीडियो आपको दिखाई देगा। यूट्यूब पर सर्च करें Rcn News Today, वहाँ पर भी मेरा वीडियो दिखाई देगा। तो आप सर्च करके वीडियो देख सकते हैं। मैं बात करूंगा बिहार की एक महत्वपूर्ण खबर के बारे में। सरकारी कार्यालयों में एक जून से बायोमेट्रिक हाजिरी, सचिवालय व निदेशालय से जुड़े कार्यालयों में एक जून से लागू होगी व्यवस्था। पच्चीस अप्रैल तक हर हाल में खरीदने होंगे बायोमेट्रिक उपकरण। इससे जो है शुचिता और पारदर्शिता दोनों बढ़ेगी। अगर कोई कहता है कि हम ऑफिस आए थे और नहीं आया, गलती से हाजिरी चढ़ा दी गई, सेकंड डे आकर हाजिरी चढ़ा दी गई, तो इसमें लापरवाही देखी जा रही थी। लेकिन बायोमेट्रिक में डेट वाइज हाजिरी लगेगी और उसमें आप धांधली नहीं कर पाएंगे। अगली अपडेट है, अब नौ बजे खुलेंगे बैंक। नई दिल्ली की खबर है, बैंक के ग्राहकों के लिए एक बड़ी खबर है। अब आपको बैंक से जुड़े कामकाज निपटाने के लिए एक घंटा एक्स्ट्रा समय मिलेगा। आरबीआई ने 18 अप्रैल 2022 से बाजार के कारोबारी समय से लेकर बैंक तक के समय में बदलाव कर दिया है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने चार दिन बैंक बंद रहने के बाद 18 अप्रैल 2022 यानी सोमवार से बैंकों के खुलने के समय में बदलाव कर दिया है। तो कितने बजे खुलेगा? नौ बजे। अगली अपडेट है भारत में गरीबी को लेकर। आज के समाचार पत्र में बताया गया है कि भारत में गरीबी घटी है। जब से मोदी जी आए हैं गरीबी घटी है। भारत में गरीबी दो हज़ार उन्नीस से अगर हम बात करें तो घटकर दस दशमलव दो प्रतिशत हुआ है, विश्व बैंक का आंकड़ा है। मैं एक सवाल सभी से पूछना चाहता हूं, या तो समाचार पत्र की बात है, विश्व बैंक की बात है, आप लोग कमेंट करके बताइए कि वास्तव में भारत में गरीबी घटी है और गरीब किसे कहते हैं, कितनी उसकी आमदनी हो तो वह गरीबी की श्रेणी में आएगा। आप लोग कमेंट करके बताना, क्योंकि मैं बताऊंगा तो कुछ लोगों को बुरा लग जाएगा, इसलिए आपको जो है कमेंट करके बताना है। इक्कीस दशमलव बानवे फीसदी लोग गरीब हैं। 2011 से 12 के अनुसार सरकार ने हाल में संसद में दी थी जानकारी। पच्चीस दशमलव सत्तर फीसदी ग्रामीण जबकि तेरह दशमलव सात फीसदी शहरी गरीब हैं, केंद्र के आंकड़ों के अनुसार। अब ग्रामीण के बारे में बताया गया है कि ग्रामीण गरीब छब्बीस दशमलव तीन प्रतिशत थे दो हज़ार ग्यारह में, जो कि घटकर चौदह दशमलव सात प्रतिशत हो गए हैं। शहरी की अगर बात करें शहर क्षेत्र में तो चौदह दशमलव दो प्रतिशत पहले गरीब थे, अब घटकर छः दशमलव तीन प्रतिशत हो गए हैं। तो गरीबी घटी है, यानी कि ग्रामीण में छब्बीस से घटकर ग्यारह हो गए हैं और चौदह दशमलव सात फीसदी की गिरावट आई है गरीबी में। तो इसका मतलब है कि गरीबों की संपत्ति बढ़ी है, जो गरीब थे उनकी संपत्ति बढ़ी है, तभी तो वह गरीबी से बाहर आए हैं। गरीबी भारत में कम हुई है। लेकिन गरीब किसे कहते हैं कमेंट बॉक्स में बताना। कितनी आमदनी हो सरकार के अनुसार तो वह गरीब माना जाएगा। इस तरह से अगर देखा जाए तो गरीब बहुत कम होंगे, क्योंकि जितना आंकड़ा दिया गया है, जितना जो है आपके पास पूंजी होनी चाहिए, जितनी संपत्ति होनी चाहिए गरीबी के लिए, अगर उससे कुछ भी ज़्यादा है आंकड़ों में तो आप गरीब नहीं हैं, लेकिन उससे जीवन यापन शुद्ध रूपेण नहीं हो सकता है। हाँ, आय के बारे में बता दूं, शहरों में प्रतिमाह आय एक हज़ार से कम तो गरीब, तो एक हज़ार रुपये महीना कमाने वाला गरीब माना जाएगा, बताइए शहर में। और गांव में आठ सौ सोलह रुपये। तो ये बताओ, एक पाँच हज़ार पाने पर इंसान जो है अपना जीवन यापन नहीं कर पा रहा, दस हज़ार पाने पर जीवन यापन नहीं कर पा रहा है, परिवार नहीं चला पा रहा है, महंगाई चरम पर है, तो बताइए यहाँ पर एक हज़ार रुपये से अगर आप एक रुपये ज़्यादा हो गए, शहरी क्षेत्र के अगर आप हैं, एक हज़ार रुपये महीने की आपकी आमदनी है, उससे एक हज़ार रुपये, एक रुपये ज़्यादा हो गए, एक हज़ार नहीं एक रुपये ज़्यादा हो गए, तो आप गरीब नहीं अमीर हो गए हैं, आप गरीबी की श्रेणी में नहीं हैं। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र के हैं, मंथली इनकम आपकी आठ सौ सोलह रुपये है, अगर आठ सौ सत्तर रुपये हो गया तो आप गरीब नहीं हैं। ये कोई डाटा है, ये कोई डाटा है।
किस ज़माने की बात हो रही है? एक हज़ार रुपये की कितनी वैल्यू है? एक हज़ार रुपये मंथली कमाने वाला अपना जीवन यापन कर सकता है, या एक हज़ार से नहीं तीन हज़ार रुपये मंथली कमाने वाला अपना जीवन यापन कर सकता है शहरी क्षेत्र में? बताइए। इन सब बकवासों पर मैं ध्यान नहीं देता हूँ। अगली अपडेट है, बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए आज से भरे जाएंगे फॉर्म। परीक्षा कब होगी, इसके पहले मेरे द्वारा आपको जानकारी दी गई थी, वही बात आज के समाचार पत्र में बताया गया है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ कि 20 मई तक चलेगी आवेदन प्रक्रिया। परीक्षा जुलाई के प्रथम सप्ताह में कराने की तैयारी चल रही है। एजेंसी ने कोर टीम को बताया कि आवेदन का फॉर्म खोलते ही विद्यार्थियों को पहले दिशा निर्देश पढ़ने को मिलेंगे, उसके बाद फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू होगी। देखिए, जुलाई के फर्स्ट वीक में परीक्षा कराने की तैयारी चल रही है। अगर सेंटर की व्यवस्था होगी, सब कुछ सही रूप से रहा, नहीं तो जुलाई के दूसरे या तीसरे सप्ताह में परीक्षा कंडक्ट कराई जाएगी। यह जानकारी मेरे द्वारा पहले भी दी गई थी, आज के समाचार पत्र में वही जानकारी दी गई है जो मेरे द्वारा बताया गया था। अगली अपडेट है नए सदस्यों को लेकर। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में नए सदस्यों की ज़रूरत है, क्योंकि सदस्य जो है अपना कार्यकाल पूरा कर चुके हैं। अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में प्रधानाचार्य, प्रवक्ता व प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक का चयन करने वाले माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड उत्तर प्रदेश प्रयागराज के लिए नए सदस्यों का चयन होने जा रहा है। शासन ने दस रिक्त पदों के लिए आवेदन मांगा है। सभी अर्हता पूरी करने वाले इच्छुक अभ्यर्थी चौदह मई तक आवेदन भेज सकते हैं। आवेदन पत्र का प्रारूप, अर्हता व अन्य ब्यौरा माध्यमिक शिक्षा विभाग की वेबसाइट पर है। चयन बोर्ड में दस सदस्य व अध्यक्ष का ही बोर्ड होता है। इस समय सभी दस सदस्यों के पद खाली हो गए हैं। पांच सदस्य पहले ही कार्यकाल पूरा होने से बाहर हो चुके हैं। वहीं पांच अन्य सदस्यों को दूसरा कार्यकाल दिया गया था जो आठ अप्रैल को पूरा हो गया है। तो प्रक्रियाएं चल रही हैं और मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। ऐसे में रूटीन के अलावा कोई भी भर्ती या नीतिगत निर्णय होना संभव नहीं है। असल में चयन बोर्ड और उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग का विलय करने करके नया उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग गठित होना था, इसलिए पांच सदस्यों को जब दूसरा कार्यकाल दिया गया था तो इसमें इसका उल्लेख किया गया था कि यदि नया आयोग गठित होता है तो उनका कार्यकाल स्वतः खत्म हो जाएगा। लंबित भर्ती पूरी न होने से नए आयोग का गठन नहीं हुआ। साथ ही चुनाव की आचार संहिता की वजह से प्रकरण हाशिए पर रह गया। तो अब चयन बोर्ड में सदस्यों की नियुक्ति की जाएगी। सदस्यों की नियुक्ति होने के बाद जो भर्ती प्रक्रिया लंबित है उन्हें पूरा किया जाएगा और नई भर्ती पर काम किया जाएगा। तो नई भर्ती आएगी, जिसके संबंध में कल मेरे द्वारा आपको जानकारी दी गई थी। मैं साक्ष्य के साथ आपको जानकारी देना चाहता हूँ। वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। अभी मैं आके आपको बताऊंगा। एक महत्वपूर्ण जानकारी और दे दूँ, इस समय देश में हिंसा बहुत हो रहा है।
देखिए, हिंसा बहुत अच्छी चीज़ नहीं है। यहाँ पर लिखा हुआ है दिल्ली हिंसा, फायरिंग करने वाले समेत 21 गिरफ्तार, मुख्य साजिशकर्ता अंसार भी पकड़ा गया। आठ पुलिसकर्मियों समेत 9 लोग हुए थे जख्मी, एक एसआई को लगी थी गोली। गृह मंत्रालय ने सीआरपीएफ एवं आरएफ आरएफ की 5 और कंपनियों को तैनात की है। तो हिंसा लगातार बढ़ता जा, अभी उत्तराखंड में हिंसा हुआ, दिल्ली में हिंसा, ऐसा क्यों हो रहा है? इतना हिंसा मैंने नहीं देखा जितना हो रहा है। ये सब गलत है और इस पर सरकार को त्वरित कार्रवाई करते हुए एक्शन लेना चाहिए। अगली अपडेट है कि 100 दिन की कार्य योजना में शिक्षक भर्ती शामिल नहीं। आप लोगों को शिक्षक भर्ती का इंतजार है, लेकिन जो 100 दिन की कार्य योजना है, ये योजना चलाई गई है 100 दिन में लंबित भर्तियों को पूरा किया जाए, 100 दिन में भर्ती कंप्लीट की जाए, उसमें शिक्षक भर्ती का नाम तक नहीं लिया गया है। तो आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि शिक्षक भर्ती आएगी? इस पर मैं जानकारी कलेक्ट करने के बाद दोपहर तक आपको बताऊंगा कि शिक्षक भर्ती आएगी या नहीं, वास्तव में क्या चल रहा है। तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। जानकारी के अनुसार कि आ, कितने पद खाली हैं। देखिए, पैंतालीस सौ प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी या सहायक अध्यापक के पद खाली हैं, जो भी कहिए। 850 प्रवक्ता पीजीटी के खाली हैं, चार सौ पैंसठ प्रधानाचार्य के खाली हैं, एक हज़ार चार सौ तिरपन प्रधानाचार्य दो हज़ार उन्नीस में प्राप्त हुए हैं। तो सात हज़ार दो सौ अड़सठ योग है जिसका अधियाचन उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड को प्राप्त हो चुका है। अब इतने पे भर्ती आ जाए तो बहुत बड़ी बात है। पदों की संख्या बढ़ेगी या नहीं, दोपहर तक का इंतजार करें, मैं आपको बताऊंगा। पीसीएस 2020 में धांधली हुई है, ऐसा आरोप लग रहा है, अनियमितताएं बरती गई है। पीसीएस 2020 में कटाफ से अधिक अंक पाने वालों का चयन क्यों नहीं हुआ, यह भी एक सवाल है। अनियमितता का आरोप, चयन के लिए कोर्ट जाएंगे अभ्यर्थी। लोक सेवा आयोग ने कहा अभ्यर्थियों ने फॉर्म गलत भरा था। सामान्य ग्रुप का ऑप्शन न होने से नहीं किया गया विचार। तो क्या ऐसा संभव है? क्या वास्तव में ऐसा हुआ है? क्या अभ्यर्थियों ने खुद त्रुटि की है? यह भी एक सवाल है। तो मामला जब कोर्ट में जाएगा, जवाब मांगा जाएगा, सब उलट पुलट होगा, डाटा मंगवाया जाएगा, तब पता चलेगा कि वास्तव में किसकी गलती है। तो यह मामला कोर्ट में जाने को तैयार है, कभी भी कोर्ट में याचिका दाखिल की जा सकती है। अगली अपडेट है सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर। सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती के लिए आरटीआई को बनाया हथियार, प्रशिक्षित बेरोजगार युवा आज से शुरू करेंगे अभियान। हमने आपको क्या बताया था? हमने आपको बताया था कि चार छः महीने ट्विटर अभियान, ज्ञापन अभियान चलेगा। जो बताया वही हो रहा। देखिए, जो बताया हूँ वही हो रहा है। इसलिए मैं कहता हूँ समय का इंतजार करिए, जो बताऊँगा वही होगा। तो क्या इससे भर्ती आ जाएगी? दोपहर का इंतजार करिए, दोपहर में आपको जानकारी कलेक्ट करने के बाद बताऊंगा कि ज्ञापन से कितना असर पड़ेगा। क्या मंत्री जी को ज्ञापन देने से, मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन देने से भर्तियां आ जाएंगी?
क्या विचार विमर्श हो रहा है, सही जानकारी के लिए आप हमसे जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं जिससे आपको जानकारी समय से मिल सके। तो इसी प्रकार के ऑथेंटिक जानकारी के साथ मैं आपके समक्ष उपस्थित होता हूं। और कुछ लोगों का सवाल रहता है कि सर आपकी जानकारी मुझे पसंद आती है लेकिन वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं आता, तो जब भी चैनल को सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।